भगवान करे कभी होस्पिटल की जरूत ना पड़े लेकिन अगर पड़े तो दादाजी मल्टी स्पेशलेटी होस्पिटल के सभी डॉक्टर आपकी किसी भी मुसीबत में सेवा करने के लिए 24 गंटे तयार है मद्यप्रदेश के खंडवा जिले में कल दो चाकुबाजी की वारदात हुई और दो लोगों पर जानलेवा हमले का अपराद दर्ज किया गया आपको बतादे पहला मामला पिपलोध थाना ख्षेत्र का है जहां पर डेहरिया गाउं में यह वारदात हुई मुराज्या पिता रामचंद बारेला की शिकायत पर आपको बतादे दल सिंग पिता गंदास पर 307 सहीत अन्य धारव में अपराद दर्ज किया गया है आपको बतादे कि दल सिंग ने मुराज्या को कहा कि वह उसकी बीवी पर गंदी नजर रखता है ऐसा करना छोड़ दे इस बात पर से उनके बीच में विवाद हुआ और आपको बतादे कि चाकू से दल सिंग पर मुराज्या ने हमला कर दिया और चेहरे पर वार किया जिससे जो दल सिंग है उसके जबडे पर काफी चोट लगी और उसके शरीर के अरने स्थानों पर भी चोट लगी जिसके बाद दल सिंग ने पिपलोध थाने में शिकायत दर्ज कराई और आरोपी मुराज्या पर पिपलोध थाने की टीम ने अपराद दर्ज किया है पिप पिता प्रकाश केवट निवासी कैलाश को उमकारिश्वर की शिकायत पर आपको बतादें कि हमंत की उमर भी 14 साल है और उसने अजे पिता बलराम सेन निवासी कैलाश को उमकारिश्वर पर 307 के तहट मांदा तथाने में परादर्ज कराया है। दरसल आपको बता दें कि गाली देने की बात पर विवाद शुरूआ, आरोपी ने फरियादी को मा बहन की गंदी-गंदी गालिया दी और हाथ मुक्कों से मारपीट किया, फरियादी के मामा दीपक द्वारा गाली देने से मना करने की बात पर से, कमर के बेल्ट में खोसे चा मारा गया दीपक को जान से मारने की नियत से चाकू मारा अब यहां पर जो फर्यादी है वो हेमंत है और दीपक को चाकू मारा गया आपको कह रहे हैं भगवान करें कभी होस्पिटल की जरूत ना पड़े लेकिन अगर पड़े तो दादा जी मल्टी स्पेशलेटी होस्पिटल के सभी डॉक्टर आपकी किसी भी मुसीबत में सेवा करने के लिए 24 गंटे तयार है